दोस्तो आप शभी को राजबादूर शिंगा नमस्पार आज का जो हमारा टॉपीक है यह है पाइल का लेटरल लोट केश्ट जिसे हम होरिजेन्टल लोटेश्ट भी बूलते हैं दोस्तों इसको करने का दीजन क्या है इसको क्यों क्या जाता है और इसको करने के लिए हमें किन-किन चीजों की जरूरत पड़ती है इसके setup ready करने के लिए तो दोस्तों इसको करने का जो main purpose होता है जहां पे हमारा wind pressure ज्यादा होता है अर्थ pressure ज्यादा होता है water level high होता है water level का pressure जादा होता है और साथ में अर्थक्विक जादा होता है वहाँ पर हम लोग क्या है लेटरल लोड टेश्ट मैक्सिमम करते हैं ठीक है अब दोस्तों इसको करने के लिए हमें किन-किन चीजों की जरूरत पड़ती है इसके बारे में हम बताते हैं तो दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं सब्सक्ते पहले हमें हाईटोलीख जैक की जरूरत पड़ती है। जोई आप देख सकते हैं हाईडोलीख हो गया hydraulic pressure gauge हो गया ठीक है इसके बाद यह हमारे magnetic stand हो गया dial gauge हो गया और दोस्तो reaction force के लिए हम लोग क्या करेंगे concrete block या अपना rock soil का क्या करते है support लेते हैं ठीक है दोस्तो तो हम आपको जैसे कि हमारा यह test चल रहा है इसके आगे का हम आपको process दिखा रहे है जैसे की reaction force के लिए हम लोगों ने क्या किया यह concrete का block है concrete के block को हम लोगों ने ground surface के साथ के साथ के साथ के साथ है support के लिए लगाया जिसके साथ आप यह देख सकते हैं हम लोगों ने MS का plate 600 by 600 यानि 600 by 600 जिसका thickness 25 mm है इसके बीच में हम लोगों ने concrete block यूज किया है इसके बाद हमने horizontal अपना क्या लगाया है jack लगाया है और jack के सामने हम लोगों ने यह आप देख सकते हैं MS की plate लगाया है जिसकी thickness इसकी 25 mm है और इसकी size की बात करें तो 600 by 600 है और दोस्तों इसमें एक बिसेश चीज और है जो हमारा jack लगाया है jack के center में ही कितना? jack के center में ही opposite side में हमारे यह dial gauge होने चाहिए जो आप देख सकते हैं और यह dial gauge का यदि हम distance की बात करते हैं तो horizontal या vertical 30 cm से ज़्यादा से ज़्यादा नहीं होना चाहिए कितना? 30 cm से ज़्यादा नहीं होना चाहिए जैसे कि आप देख सकते हैं हम आपको दिखाने की कोसिस करते हैं यह आप देख सकते हैं यह लगभग हमारा 30 cm के आसपास आ रहा है आप देखिए दोस्तों इसको क्या किया हम लोगों ने grinder से पहले हम लोगों ने surface को smooth कर दिया किसका इसके support के लिए लगाने के लिए ताकि हमारा जो reading है उसको हम इजली भी में देख सके और दूसरा इसमें एक important चीज और है दोस्तों जिसके उपर हम लोगों ने अपने magnet stand को dial gauge के साथ fix किया है यह datum bar या तो हमारे pile का कितना होना चाहिए 1.5 meter या 3D distance में हमारा होना चाहिए जो कि हम लोगों ने arrangement ready किया है दोस्तों जैसे कि आप देख सकते है हमारा hydraulic pump है और यह हमारा क्या है pressure gauge है दोस्तों यदि हम इस pressure gauge की बात करते है तो जो हमारा एक division है यह कितना है 5 kg पर centimeter square का है एक division ठीक है तो इसके according इसका calculation कैसे किया जाता है उसके बारे में हम आपको बताते हैं तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं जो हमारा lateral load है यदि हम उसके test load की बात करते है दोस्तों तो हमारा कितना है 7.8 है ठीक है मैटिक 10 दोस्तों यदि हम safe load की बात करते है तो 5.2 मैटिक 10 है ठीक है लेगिन हमारा यह क्या है routine pile है तो routine pile के लिए हम safety of factor कितना पकड़ते हैं 1.5 times पकड़ते है और यदि हम test pile की बात करते हैं तो 2.5 तो यह हमारा क्या है routine pile है इसलिए हम लोगों का जो test load होगा वो कितना हो जाएगा वो हो जाएगा 7.5 दोस्तों जैसे कि हम आपको अल्रड़ी बताएं है यह हमारा जो इसमें कितना increment में हमको load देना है 1.8 metric ton के लिए जो हम अपने dial gauge में pressure आएगा वो total कितना आएगा 34.8 kg पर centimeter तो दोस्तों हम लोग क्या करते हैं जो हमारा design load होता है हमारा design load जैसे 5.2 metric ton है दोस्तों इसका हमें per increment कितना देना होता है 20% किसका हमारा design load का ठीक है design load का increment per increment हम देंगे तो आप देख सकते हैं यह हमारा कितना 5 division में जा रहा है तो 5 division के बाद हमको क्या है इसको 30-30 minutes में इसको हमको क्या है एक-एक division देना है और उसका जो settlement आता है उसको हमको note करना होता है दोस्तों जैसे कि अभी आप देख सकते हैं हमारा जो एक एक format है जिसको हम लोगों ने भी test किया है इसको हम आपको दिखाने की कोशिस कर रहे हैं यह हमारा lateral load test का है दोस्तों जैसे कि यदि हम overall की बात करें test load हमारा कितना है 7.8 matic ton का है यह date of testing हो गया यदि हम pile के dia की बात कर रहे हैं pile को हम test कर रहे हैं तो कितना है 600 mm का है यदि उसके हम depth की बात करें तो 13.07 meter है और date of casting दोस्तों यह चीज याद रखना हमको 28 दिन के बाद ही lateral load test करना है while casting के 28 days के बाद ठीके दोस्तों यदि हम jack की capacity की बात करते हैं दोस्तों तो कितना है 80 मेटिक तन का हमारा jack की capacity है यदि इसके ram dia की बात करते हैं तो 17 cm है और area की बात करते हैं दोस्तों तो हमारा कितना हो जाएगा 226.86 खीक है दोस्तों तो आप जैसे देख सकते हैं हम लोगों ने 2 dial gauge odd lady लगाया है तो हम लोगों ने start किया start के every 30 minutes में every 30 minutes में हम लोगों ने load दिया है और जो हमारा required load था 7.8 तो हम लोग last में 7.8 उसके बाद हम लोगों ने क्या किया 2 घंटे के लिए हम लोगों ने hold करके अपना check करने के लिए हम लोगों ने इसको hold किया है ठीक है और यदि उसके हम average की बात करते हैं यह आप देख सकते हैं यह दोनों का जो हमारा average है यह average है हमारा net settlement का दोस्तो जो कि हमारा last में यदि overall की हम बात करते हैं तो हमारा कितना आया है 0.825 mm दोस्तो इसमें एक चीज और है यदि हमारा 30 minutes के अंदर 30 minutes के अंदर हमारा कितना 0.1 mm से ज़्यादा कितना 0.1 mm से ज़्यादा displacement नहीं होना चाहिए यदि होगा तो हमको 30 minutes रुक के जैसे हम vertical load में एक घंटे रुकते हैं इसमें हम 30 minutes रुक के next division क्या है 30 minutes के बाद ही देंगे ठीक है यदि इससे ज़्यादा settlement आता है तो हमको 30 minutes हमको और wait करना पड़ेगा दोस्तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं यह हमारा format है और format के उपर हम लोगों ने reading को note किया और यह हमारा net settlement हो गया तो दोस्तो इस प्रकार से हम lateral test के लिए arrangement करते हैं दोस्तो यदि इसमें हम initial की बात करते हैं तो जो हमारा maximum settlement limit होती है वो 12 mm तक होती है lateral में इसके लिए test pile के लिए इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए और यदि हम इसका बात करते हैं अपना working pile में या अपना routine pile या working pile इसका जो हमारा maximum settlement होता है वो 5 mm से ज़्यादा नहीं होना चाहिए तो दोस्तों इस प्रकार से हम अपना lateral load test का arrangement करते हैं और इसका test करते हैं तो दोस्तों आसा करते हैं हमारे दोरा दिखाई गई और बताई गई जानकारी आप लोगों को जरूर समझ में आई होगी समझ में आई तो आप अपने दोस्तों के साथ किस information को share करें और हमारे चैनल को लाइक और सस्क्राइब जरूर करें थैंक यू दोस्तों